नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोगों ने दुनिया की अलग अलग सभ्यताओं से लेकर के वैज्ञानिकों तक के बहुत से ऐसे दावे देखे और सुने होंगे जिसमें इस बात को बताया जाता है कि दुनिया का अंत बहुत जल्द हो सकता है, दुनिया का अंत बहुत ही निकट है, लेकिन आज तक दुनिया का अंत नहीं हुआ। लेकिन अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के अंत की पाँच ऐसी सच्ची और सटीक घटनाओं के बारे में जिसमें एक छोटी सी गलती ने दुनिया को पूरी तरह से खत्म और तबाह कर दिया होता। इसीलिए आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और हाँ, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले। नंबर एक, बमेस कम्युनिकेशन फेलियर। दोस्तों, 1961 में अमेरिका रूस के ऊपर न्यूक्लियर अटैक करने वाला था, लेकिन जैसे ही वो रूस के ऊपर न्यूक्लियर अटैक करता उसकी टेलीफोन लाइन में दिक्कत आ गई और इस कम्युनिकेशन फेलियर के कारण अमेरिका रूस के ऊपर न्यूक्लियर अटैक नहीं कर पाया। इसी कारण से रूस के फाइटर प्लेन जो कि हवा में न्यूक्लियर हथियारों को लेकर के उड़ रहे थे, जब उन्होंने अमेरिका की ओर से कोई खतरा नहीं देखा तो वो वापस से दोबारा रूस में चले आए। अगर सोच के देखिए कि अगर दोनों देश एक दूसरे के ऊपर न्यूक्लियर अटैक कर देते तो शायद उसी समय आधी दुनिया पूरी तरह से तबाह हो जाती। नंबर दो, ब्लैक डेथ। दोस्तों, चौदहवीं शताब्दी में चूहों से फैलने वाले संक्रमण को प्लेग के नाम से जाना गया था और ये इतनी भयानक और भयावह थी कि इसने दुनिया के बहुत से देशों को अपनी चपेट में ले लिया था। पूरी दुनिया में इस संक्रमण के कारण लगभग पिछहत्तर लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए थे। इस भयावह रूप के कारण ही इस संक्रमण को ब्लैक डेथ के नाम से भी जाना जाता है। जिस प्रकार से आज कोरोना पूरी दुनिया में फैल रहा है, इसी प्रकार से एक समय प्लेग भी पूरी दुनिया में ऐसा ही अपना कोहराम दिखा रहा था। दोस्तों, अगर इस बीमारी को तुरंत ना रोका जाता तो शायद आज दुनिया के बहुत से देशों का अस्तित्व पूरी तरह से समाप्त हो गया होता। नंबर तीन, क्लेबसिला प्लांटिकोला। दोस्तों, वैज्ञानिकों ने रिसर्च से एक ऐसे बैक्टीरिया को डेवलप किया था जिसका उद्देश्य फसल और जमीन की उर्वरक क्षमता को कई गुना बढ़ाना था, लेकिन वैज्ञानिकों को तभी इस बैक्टीरिया के अंदर बहुत सी खामियां नजर आई और इसके प्रयोग पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई। अगर गलती से इस बैक्टीरिया को धरती पर डाल दिया जाता तो धरती के जिस हिस्से पर इस बैक्टीरिया को डाला जाता वो हिस्सा पूरी तरह से बंजर हो जाता। अगर समय रहते इस पर रोक ना लगाई गई होती तो शायद दुनिया के कितने हिस्से आज पूरी तरह से बंजर और वीरान होते। नंबर चार, कैरिंगटन इवेंट। दोस्तों, अठारह सौ उनसठ में सूर्य का ताप एकदम से ही बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा था और ये इतना ज़्यादा था कि पूरी धरती को समाप्त कर सकता था। नासा के वैज्ञानिकों का ऐसा मानना था कि ये घटना हर डेढ़ साल में कभी न कभी होती रहती है, लेकिन इस घटना का पता पहले से बिल्कुल भी नहीं लगाया जा सकता। नासा के वैज्ञानिकों का ऐसा मानना था कि इसकी ताकत इतनी ज़्यादा होती है कि ये लगभग सौ खरब एटॉमिक बम के बराबर होता है।
नंबर पाँच, न्यूक्लियर फॉल्स अलार्म। दोस्तों, उन्नीस सौ तिरासी में रूस के वैज्ञानिकों ने अपनी स्क्रीन पर मिसाइल अटैक के सिग्नल देखे, लेकिन उन्होंने पलटवार करने से पहले इसके बारे में अपनी टेक्निकल टीम को बताया। लेकिन जब टेक्निकल टीम ने इस घटना की जांच की तो उन्होंने पाया कि उनके ऊपर कोई भी मिसाइल अटैक नहीं हुआ है, बल्कि ऐसा सिर्फ और सिर्फ एक टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण हुआ है। जांच में ये पता चला कि उनकी सैटेलाइट पर सूरज की तेज रोशनी पड़ी है और उसी के रिफ्लेक्शन के कारण से ऐसी इमेज दिखाई दी। अगर सोच के देखें कि रूस ने बिना कुछ सोचे समझे अगर पलटवार कर दिया होता तो ये छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग एक बड़े हमले और युद्ध का कारण बन जाती। दोस्तों, आपका एक लाइक हमें ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट करता है, इसीलिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।